Hello friends, welcome to EduHub online classes. Friends, आज इस वीडियो में आपको ब्लॉग की एक सेटिंग बताने वाला हूं, ज़बरदस्त सेटिंग, जिससे आप अपने ब्लॉग को, ब्लॉग में जो ऐड है उसको एक्टिवेट कर सकते हैं। लेकिन जैसे ही आप अपने ब्लॉग में ऐड एक्टिवेट करेंगे, आपको एक इस तरीके का आपको यहाँ पर दिख रहा होगा error, the widget setting in widget with ID B AdSense B one and B is not valid. इस तरीके का एक एरर आपको दिखाई देगा। मैं आपको इस एरर को कैसे रिजॉल्व करते हैं पूरा एंड टू एंड प्रोसेस समझाने वाला हूं। ये क्या एरर है? जैसे ही आपके ब्लॉग के अंदर एडसेंस अकाउंट को आप एक्टिवेट करते हैं तो दो हफ्ते के अंदर एडसेंस अकाउंट की तरफ से एक कोड आता है। उस कोड को आपको अपने ब्लॉग की सेटिंग के अंदर जो आपकी थीम है उसके अंदर आपको ऐड करना होता है। जैसे ही उसको आप ऐड करते हैं तो इस तरीके का एरर आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। तो आइए मैं आपको पूरा डिटेल में समझाता हूं कि आपको किस तरीके से ये सब करना है। तो सबसे पहले ये आपकी ब्लॉग है, जैसे मैं सपोज करो मैं अपने ब्लॉग एडसेंस अकाउंट पे जाता हूं, ठीक है। आपको ये कोड कहां पर मिलेगा इसके ऊपर भी मैं आपसे डिस्कस करूंगा। ये आपका एडसेंस अकाउंट है, Google AdSense account. Google AdSense account के अंदर यहां पर एड्स के अंदर आपको क्लिक करना है, ठीक है। पहले एक वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप अपनी जो साइट है, आप अपने जो ब्लॉग है उसको किस तरीके से ऐड कर सकते हैं। आज मैं आपको बता रहा हूं कि आपका जो ब्लॉग है, आपका जो ब्लॉग है उस पे आपका एक कोड आएगा, उस कोड को आपके ब्लॉगर के अंदर थीम में ऐड करना। तो उसके लिए आपको सबसे पहले एड्स में क्लिक करना है। एड्स में जैसे ही क्लिक करेंगे यहां पर आपको दिखाई देगा ये code, the one piece of code of your site and Google is automatically automatically show ads in all the best places. यानी कि इस कोड को आपको वहां पर कॉपी करना है।
क्लियर है? तो आपने इस कोड को यहां से कॉपी कोड पे क्लिक किया, ये आपका कोड जो है कॉपी हो गया। फिर उसके बाद आपको ब्लॉग में जाना है, आपकी ब्लॉग की सेटिंग्स में, यानी कि आपको अपने ब्लॉग के ड्राफ्ट में जाना है जहां से आप अपने पूरे ब्लॉग को कंट्रोल कर रहे हैं। यहां पर आपके पास में थीम का ऑप्शन आएगा, इस पे आपको क्लिक करना है। फिर कस्टमाइज पे क्लिक करके एडिट HTML पे क्लिक करना है। जैसे ही एडिट HTML पे आप क्लिक करेंगे, यहां पर फोर्थ नंबर में आपके पास हेड का ऑप्शन आएगा। यहां पर क्लिक करके एंटर प्रेस करें। फिर आप आपका जो कोड है वो पूरा का पूरा पेस्ट कर दीजिए। पेस्ट करने के बाद में एक और एंटर दे दीजिए। तो इस तरीके से आप अपने ब्लॉग के अंदर जो एडसेंस अकाउंट का कोड था उसको यहां पर पेस्ट कर सकते हैं। पेस्ट करने के बाद आपको क्लिक करना है सेव बटन पर। जैसे ही सेव बटन पे आप क्लिक करेंगे तो आप देख पाएंगे कि ये प्रोसेसिंग में है। आपको थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना पड़ेगा क्योंकि ये अभी पूरा प्रोसेसिंग में है। जैसे ही इसका प्रोसेस कंप्लीट हुआ, यहाँ पर एरर आपको दिख जाएगी। ठीक है, इस एरर को किस तरीके से रिजॉल्व करना है उसका भी प्रोसेस बताऊंगा, एंड टू एंड प्रोसेस। आज आपका जो ब्लॉग है वो गूगल एडसेंस अकाउंट से ऐड हो जाएगा। फिर आपको यहां पर क्लिक करना है और इसके बाद यहां पे adsense1 लिखा हुआ है, इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद में इस तरीके का जो है व्यू आपके सामने आ जाएगा। फिर आपको यहां पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद ये वाला सिंबल, फिर ये दो डॉट लगाने हैं जिससे आपके पूरे ब्लॉग की जो सेटिंग्स है उसका कलर चेंज हो जाएगा और वही सेम प्रोसेस आपको यहाँ पर एंड में भी करना है। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पर ये सिंबल ऐड करना है। इतना करने के बाद में आपको क्लिक करना है सेव पर। जैसे ही आप सेव पर क्लिक करेंगे, एक और गूगल एडसेंस का एरर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। ये adsense1 का एरर था, अब आपको adsense2 का एरर यहाँ पर देखने को मिलेगा। ठीक है, इसको रिजॉल्व करने के लिए वापस से आप यहाँ पर क्लिक करें और इस बार आपको आपने जो गूगल एडसेंस का 2 नंबर सेलेक्ट करना है, ये रहा adsense2, इस पे आपको क्लिक करके इसको आपको सेलेक्ट करना है। इसको आपने सेलेक्ट कर लिया, इसमें भी आपको वही सेम प्रोसेस अप्लाई करना है। पहले ये सिंबल, उसके बाद दो डॉट लगा के लगाने हैं। फिर यही सेम प्रोसेस लास्ट में करना है आपको, दो डॉट और उसके बाद ये वाला सिंबल, और फिर आपको फाइनली इसको सेव कर देना है। जैसे ही आपने इसको सेव कर दिया, अब आप यहाँ पर देख पाएंगे कि ये प्रोसेसिंग में चल रहा है और जल्दी ही ये अपडेट हो जाएगा। दो मिनट लेता है ये प्रोसेसिंग में और अब आप देख पा रहे हैं यहाँ पर अपडेट सक्सेसफुली, ठीक है, अपडेट सक्सेसफुली हो चुका है। आपका जो कोड है वो इसके अंदर अपडेट हो गया है। आपके ब्लॉग के अंदर आपने अपने कोड को अच्छे से इंप्लीमेंट कर लिया है। अब आपके ब्लॉग पर ऐड आना स्टार्ट हो जाएगा। ये सेटिंग करनी बहुत ज़रूरी है, इस सेटिंग के बिना जो है ऐड नहीं आएंगे। अब मैं आपको यहाँ पर जाकर भी इसको आप डन कर दीजिए। डन करने के बाद में आप यहाँ पर देख पाएंगे कि आपके ब्लॉग के ऊपर किस तरीके से ऐड आएंगे। ठीक है, यहाँ पर आपको मैं चेक करा देता हूँ आपके ब्लॉग में। अगर आप फ़ोन पे देखेंगे तो ये फ़ोन का ऐड है, व्यू है कि इस तरीके से आपके फ़ोन पे यहाँ पर देख पा रहे हैं ऑटो ऐड एग्जाम्पल, इस तरीके से ऐड आएगा। फिर अगर आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपका जो कंप्यूटर है या डेस्कटॉप है, डेस्कटॉप या कंप्यूटर की स्क्रीन पे किस तरीके का ऐड आएगा वो यहाँ पर आपको दिखा रहा है। तो ये पूरा प्रोसेस मैंने आपको समझा दिया है फ्रेंड्स कि किस तरीके से कोड जो है आपको कॉपी करने चाहिए और कॉपी करने के बाद आप अपने कोड को किस तरीके से यहाँ पर आपकी साइट पर ऐड कर सकते हैं। जैसे ही आपने ऐड कर दिया तो यहाँ आपके पास में अपडेट आ चुका है कि टू वीक्स के अंदर, यानी कि दो हफ्ते के अंदर अंदर पंद्रह दिनों के अंदर आप अपनी जो ब्लॉग के अंदर, जो आपकी ब्लॉग है, आप अपने ब्लॉग के अंदर ऐड देख पाएंगे। Make sure you don't remove your site and resubmit it because this can delay the process. आप अपनी गूगल एडसेंस के अकाउंट में से अपनी जो वेबसाइट है उसको ना तो रिमूव करें और ना ही उसको रीसबमिट करें, क्योंकि ऐसा करने से इसमें डिले आपको देखने को मिल सकता है। अब आपको कुछ भी नहीं करना है, कंप्लीट हो चुका है आपका प्रोसेस। अब आपको बस थोड़ा सा वेट करना है, आपका अकाउंट, आपका ब्लॉग जो है वो मोनेटाइज हो जाएगा। आपके ब्लॉग के अंदर आपको ऐड देखने को मिल जाएगा। आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, पर्सनली कॉल कर सकते हैं इस सेटिंग के लिए। एनी डेस्क से भी मैं आपको पूरी हेल्प करके ये सेटिंग करवाने में हेल्प करूंगा। Thank you, have a nice day, bye bye.